दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं GST में अब नई LATE FEES को इंट्रोड्यूस किया गया है। जी हाँ, GST रिटर्न की LATE FEES से एक बड़ी कंफ्यूजन थी कि GST की इस रिटर्न पर LATE FEES लग रही है या नहीं लग रही, कितनी लग रही है, कब से लग रही है, उसको लेकर के काफ़ी सारे सवाल थे, जिसको कि अब क्लियर किया गया है कि इस GST रिटर्न पर LATE FEES एप्लीकेबल है या नहीं है। तो उसी रिटर्न का हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल पर आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। क्लोज 107 के द्वारा सेक्शन 47 सबसेक्शन 1 को अमेंड किया गया है, जो LATE FEES की बात करता है, to provide levy of late fees for delayed filing of return under section 52 and to remove reference of section 38 as there is no requirement of furnishing details of inward supply by registered person under section 38. ठीक है, तो सेक्शन 52 के तहत जो रिटर्न भरते हैं उस पर LATE FEES अब लेवी होगी। तो कौन सी रिटर्न आप भरते हैं, सेक्शन 52 किसकी बात करता है? बात करता है टीसीएस कलेक्टर की। जी हाँ, GST R eight पर अभी तक बहुत बड़ी कंफ्यूजन थी कि GST R eight पर क्या LATE FEES लग रही है, कितनी एप्लीकेबल है, इसको लेकर के जो कंफ्यूजन थी अब उन पर यहाँ पे फुल स्टॉप लगा दिया गया है कि सेक्शन 47 सबसेक्शन 1 को अमेंड किया जा रहा है और अब आपकी GST R eight पर भी LATE FEES लेवी हो जाएगी। तो ये बिल के अंदर आ चुका है, बिल पास हो चुका है, इससे जुड़ी नोटिफिकेशन जल्दी ही आपको अब मिलने वाली है। तो इसकी जो कन्फ्यूजन थी उसके क्लियर कर दिया गया है। अब आप तैयार रहिए, इस GST रिटर्न पर भी आपको LATE FEES पे करनी है।